भाजपा युवा मोर्चा द्वारा राची के मोराबादी मैदान में आयोजिल युवा आक्रोस रेली में पूरे राची से हजारों की संख्या में युवाओं का जुटान हुआ हलाकि भाजपा का आरोप है कि रेली को असफल बनाने में सरकार ने अपने यंत्र का भरपूर दुरुपयोग किया पर रेली सफल रही जगा जगा रोक टुक के बावजूत मोराबादी मैदान में भाज्यूमों कारिकरताओं की भीड देखने लायक थी जहां भाजपा के परदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरंडी, विबक्ष के नेता अमरबावरी, पूर्व मुखमंतरी अरजुन मुंडा सहित, पार्टी के कई कदावर नेता भी कारिकरताओं का उत्साह बढ़ाने के लिए पहुँचे हुए थे हाला कि पहले तो पूलीस के द्वारा कारिकरताओं को मुराबादी मैदान जाने से रोकने के लिए कई जगा बेरिकेडिंग लगाई गई थी मुराबादी मैदान से निकल कर कारिकरता जैसे हिं मुखमनत्री आवास की और बढ़े सेकडों की संख्या में तैनाद पुलीस जवानों को रोकने के लिए आसु गेस के गोले छोड़े और वाटर कैनन का परयोग किया इस दोरान पुलीस जवानों ने कुछ स्थानों पर भाजपा कारेकरताओं पर लाठी भी भांजी जिसमें कई कारेकरताओं के घायल होने की सूचना है इस पूरे घटना करम पर नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी ने तीखी परति किरिया दी है इसलिए तर्फ लाठी लोगजार के लिए अजिए नियुक्त नियुक्त रखेंगे काटार चारग था, इसारी अघानि एसे एंग टॉको करें राइत कॉक difो करेंवें हैं हो पूरी तरह से निगंतु सुभी है अपने सफलता को छोबाने के लिए गोली भिवानने के लिगिए अब बढ़े सर्कार को जाने में ज्यादा भक्त नहीं है और दुबारा फिर बापस लौट करके धर फॉराने मुझार कोई सर्कार नहीं आएगी लिक करके रहे पारशनाथ आईटी आई भारत सरकार के NCVT द्वारा मानित अप्राप भगवान पारशनाथ की धर्ति गिरिडी शहर के बक्षिडी रोड में वर्स 2017 से संचालित है पारशनाथ आईटी आई संस्थान का उद्देश अस्थान के युवाओं को कौशल वा तक्निकी शिक्षया प्रदान कर गिरिडी सहित जारकंड वा देश की बढ़ती और दोगी की काईयों को कुशल कामगार उपलब्द कराना है तो जल्द नमांकर कराएं आप अपने शहर के पहले आईटी आई पारशनाथ आईटी आई में भारत सरकार के NCVT द्वारा निर्दारित नियमों के अनुसार अनुभवी फैकल्टी द्वारा इलेक्रीशन वा फिटर का बेहतर प्रशिचन दिया जाता है ताकि युवक युजन या स्वन युजन के अवसर प्राप्त कर सके हमारा पता पारशनाथ आईटी आई बक्षिडी रोड नियर गिरिडी बस स्टैंड गिरिडी जहारकंड आडमिशन इस गोइंग आउन